नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Times TV. मैं हूं प्रदीप ठाकुर और हिमाचल अपडेट में आप सभी का स्वागत है। हिमाचल से जुड़ी बड़ी खबरें और महत्वपूर्ण जानकारी हम आपके साथ साझा करने वाले हैं। आज दिन भर क्या कुछ हुआ है और उसके साथ साथ जो राजनीतिक गलियारे हैं या फिर कहें कि राज्य सचिवालय के गलियारे हैं, वहां पर क्या कुछ आज नया हुआ है, ये तमाम अपडेट्स आपके साथ साझा करेंगे। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर आज इन दिनों कहां पर हैं और उसके साथ साथ कर्मचारियों से जुड़े मुद्दे हैं, इन तमाम जो अपडेट्स हैं, जानकारी है, वो हम आपके साथ साझा करने वाले हैं। और सबसे पहले बात करते हैं एचआरटीसी कर्मचारियों से जुड़े हुए विषय को लेकर। आज एक बड़ी बैठक हुई है एचआरटीसी कर्मचारियों के मुद्दों को लेकर और ये बैठक भारतीय मजदूर संघ के पदाधिकारियों के साथ हुई है और ये भारतीय मजदूर संघ के जो पदाधिकारी उसमें मौजूद रहे, उनके साथ खास तौर पर ये बैठक परिवहन मंत्री विक्रम सिंह ठाकुर ने राज्य सचिवालय में की है और इसमें बहुत सारे निर्णय भी लिए गए हैं और जो कर्मचारियों के मुद्दे हैं यानी एचआरटीसी से जुड़े जो मुद्दे हैं, उन मुद्दों को इस बैठक में डिस्कस किया गया है। तो इसमें क्या कुछ निर्णय हुए हैं और ये जानकारी भी आपको देने जा रहे हैं। और सबसे पहले बात करते हैं कि इस जो पूरा ये सरकार का कार्यकाल रहा है, इस दौरान एचआरटीसी को सरकार की तरफ से छह सौ तिहत्तर करोड़ रुपए की वित्तीय मदद जो है वो दी गई है। तो ये जो है कह सकते हैं कि एक बड़ी मदद यहाँ पर सरकार की तरफ से एचआरटीसी को दी गई है। और इसके साथ साथ कर्मचारियों से जुड़े जो मुद्दे रहते हैं, पेंशनरों से जुड़े मुद्दे हैं, कर्मचारियों के वेतन से जुड़े मुद्दे हैं, छठे वेतनमान से जुड़ा विषय है या फिर जो पेंशनरों को पेंशन मिलनी है उससे जुड़ा विषय है, इस पर भी चर्चा हुई। और उसमें ये निर्देश जो है परिवहन मंत्री ने दिए हैं कि एचआरटीसी के पेंशनरों को हर महीने के पहले सप्ताह में पेंशन हर हालत में मिलनी चाहिए और कर्मचारियों को भी सात तारीख से पहले सैलरी जो है उनको मिलनी चाहिए। इसके साथ साथ ये भी निर्णय हुआ है कि जो छठे वेतन आयोग की सिफारिशें हैं वो जल्दी ही एचआरटीसी में लागू कर दी जाएंगी और कर्मचारियों को छठे वेतनमान के अंतर्गत तमाम लाभ यहां पर दिए जाएंगे। इसके साथ साथ जो वेतन विसंगतियां हैं उसको दूर करने को लेकर भी चर्चा हुई है और इसको लेकर भी डायरेक्शन जो है परिवहन मंत्री ने दी है कि ये जो भर्तियां, जो ये विसंगतियां हैं ये जल्द दूर की जाएंगी। इसके साथ साथ जो ओवर टाइम से जुड़ा एक मसला रहता है एचआरटीसी के कर्मचारियों का कि लंबे समय से उनका ओवर टाइम पेंडिंग है, यानी उनको ओवर टाइम समय पर नहीं मिलता है। इस मसले को लेकर भी आज जो है इस जो बैठक हुई है इसमें चर्चा हुई है और उसमें ये तय हुआ है कि व्यवहारिक आधार पर यानी प्रैक्टिकल बेस पर जो है ये ओवर टाइम दिया जाएगा और इसको भी जितना भी इनका ओवर टाइम बनता है उसको दिया जाएगा। इसके साथ साथ वर्कशॉप को लेकर भी लगातार सवाल उठ रहे थे कि जो एचआरटीसी की वर्कशॉप हैं वो ठीक नहीं है और उन वर्कशॉप में अगर कहें कि जो एचआरटीसी के एचआरटीसी के जितनी भी बसें हैं उनकी मरम्मत करनी होती है, वो मरम्मत जो है समय पर जो है समय रहते वो नहीं हो पाती है। तो इसी से जुड़ा आज निर्णय लिया है कि जो एचआरटीसी की वर्कशॉप हैं उनकी रीमॉडलिंग होगी और इसके साथ साथ जो नए कलपुर्जे हैं उनकी उपलब्धता भी सुनिश्चित की जाएगी। तो ये एचआरटीसी कर्मचारियों से जुड़ी हुई बड़ी बैठक आज राज्य सचिवालय सचिवालय में हुई है और उसमें ये बड़े निर्णय लिए गए हैं। इसके साथ साथ मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर क्योंकि असम के गुवाहाटी दौरे पर हैं और आज मुख्यमंत्री ने असम में जो असम के मुख्यमंत्री हैं उनके साथ मुलाकात की है। हिमंत हिमंता बिस्वा शर्मा उनके साथ मुख्यमंत्री ने वहां पर मुलाकात की है। प्रदेश से जुड़े विषयों पर भी चर्चा हुई है और ये भी मुख्यमंत्री ने कहा कि असम और जो हमारा हिमाचल प्रदेश है यहाँ की भौगोलिक परिस्थितियाँ एक जैसी हैं। तो क्योंकि निजी दौरे पर है मुख्यमंत्री तो यहाँ पर मुलाकात जो है आज इन दोनों मुख्यमंत्रियों की आपस में हुई है। इसके साथ साथ अगली एक जानकारी हम आपके साथ साझा कर रहे हैं, ये है जो प्लस टू की एडमिशन की डेट्स थी उनको आगे बढ़ाया गया है, क्योंकि ये जो डेट्स पहले थी उस उस उसके अनुसार भी जो प्रवेश है वो प्लस टू में लिया गया है छात्रों की तरफ से, लेकिन अभी भी ज़रूरत महसूस की गई कि प्लस टू की डेट्स जो है वो आगे बढ़ाई जानी चाहिए। तो अब सात मई तक एडमिशन जो है वो यहाँ पर ली जा सकती है सभी स्कूलों में, तो इसको आगे बढ़ाया गया है। बिना लेट फीस के जो है ये एडमिशन छात्र जो है ले सकते हैं प्लस टू में। इसके साथ साथ एक जानकारी आपके साथ साझा कर रहे हैं और ये जानकारी जो राज्य सरकार है, राज्य सरकार की तरफ से जो प्रशासनिक सचिवों को भी इससे संबंधित जानकारी वो उपलब्ध करवाई गई है और उसमें ये एक बड़ा निर्णय जो है वो राज्य सरकार की तरफ से लिया गया है और सख्त दिशा निर्देश भी जितने भी विभाग प्रमुख हैं उनको दिशा निर्देश दिए गए हैं, क्योंकि बहुत सारी बातें ये सुनने में आ रही थी और ये जो जो है वो कहा जा रहा था कि कुछ एक अधिकारी वो बिना परमिशन के प्रदेश से बाहर अवार्ड सेरेमनी या फिर और जो समारोह होते हैं, समारोह होते हैं उनमें हिस्सा लेने के लिए जा रहे हैं और उसको लेकर पहले अप्रूवल नहीं मिलती है या फिर बिल्कुल लेट आवर में यानी एक दो दिन जब रह जाते हैं फिर इसकी जानकारी देते हैं कि उन्हें जो है यहाँ पर किस, किसी कोई सम्मान लेने के लिए जाना पड़ रहा है या फिर उन्हें और जो समारोह होते हैं उनमें चाहे वो प्राइवेट हैं चाहे सरकारी हैं उनमें जाना पड़ता है। अब यहाँ पर जो पर्सनल डिपार्टमेंट जो पर्सनल जो पर्सनल डिपार्टमेंट है उनकी तरफ से अब ताज़ा डायरेक्शन जो है इसमें निकाली गई है कि जितने भी ऐसे कर्मचारी अधिकारी, खासतौर पर जो अधिकारी हैं उन वो अगर बाहर जाते हैं प्रदेश से बाहर, वो ऐसे कोई अवार्ड समारोह के लिए जाते हैं तो उनको समय रहते परमिशन लेनी होगी, नहीं तो उनके खिलाफ जो कंडक्ट रूल्स होते हैं उसके मुताबिक कार्रवाई होगी। क्योंकि हिमाचल में काफ़ी सारी इस तरह के मामले सामने आए थे, उसके बाद ये जो पर्सनल डिपार्टमेंट है उनकी तरफ से ये दिशा निर्देश जो है अधिकारियों को लेकर निकाले गए हैं। इसके साथ साथ अगली बात करते हैं जो हिमाचल प्रदेश में आईटीआई प्रशिक्षित पंप ऑपरेटर हैं और इनका मसला लंबे समय से इनकी भी वेतन विसंगति से जुड़ा विषय चल रहा था। अब इनकी वेतन विसंगति को दूर करने के लिए वेतन विसंगति कमेटी जो है उसका गठन किया गया है और इसके गठन पर इनकी तरफ से आभार भी सरकार का जताया गया है और ये भी कहा गया कि जो 2012 में संशोधित वेतनमान अन्य कर्मचारियों को मिला था उसमें पंप ऑपरेटर को कोई लाभ नहीं मिला था, तो अब इन्हें उम्मीद है कि इनकी इनके जो मसले हैं वो अब जल्द दूर होंगे। इसके साथ साथ राजधानी शिमला में कुछ समय से साइबर क्राइम के मामले बढ़ रहे हैं, ठगी के मामले, ऑनलाइन ठगी के मामले लगातार बढ़ रहे हैं और ख़ास तौर पर बात करें तो ये एक जो एक नया नए तरीका अपनाया जा रहा है कि योनो ऐप, जो एसबीआई की योनो ऐप है उसको अपडेट करने के बहाने जो है ये ठगी हो रही है और इसी से जुड़ी एक शिकायत शिमला में पुलिस को मिली थी और जिसके बाद उनतीस हज़ार रुपये व्यक्ति के वापस जो हैं वो लौटाए गए हैं। और इसमें पुलिस की तरफ से भी यह कहा गया है कि जब भी ऐसी कोई चीज़ होती है तो तुरंत आप शिकायत दर्ज करें और 112 नंबर पर आप जो है कंप्लेंट दर्ज कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो शास्त्री पोस्ट कोड का जो 813 पोस्ट कोड का विषय चल रहा है लंबे समय से, अब तमाम जो अभ्यर्थी हैं उन्होंने राज्यपाल जो शिमला में मुलाकात की है राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर से और उनसे गुहार लगाई है कि आप शिक्षा मंत्री को निर्देश दें कि उनको जो शास्त्री पोस्ट कोड आठ सौ अठारह अठारह आठ सौ तेरह है, माफ़ कीजिएगा आठ सौ तेरह है, उनको जल्द नियुक्ति दे क्योंकि उनकी तमाम चीज़ें कंप्लीट है और कोर्ट का हवाला देकर उनको नियुक्ति नहीं मिल रही है, जबकि उनका कोई कोर्ट से जुड़ा कोई ऐसा मैटर जो है, कोई मसला ये नहीं बनता है। ऐसे में इसी पोस्ट कोड के अंतर्गत या हम ये कहें कि इसी एक ही तरह का ये मामला बनता है जिसमें बैच वाइज नियुक्तियाँ हो चुकी हैं, लेकिन जिनके रिटर्न टेस्ट देकर जिन्होंने क्वालिफाई किया है एग्ज़ाम वो अभी तक नियुक्ति के लिए भटक रहे हैं। अब इनकी तरफ से ये तय किया गया है कि 9 मई तक अगर सरकार ने कोई फैसला नहीं लिया तो 9 मई के बाद अमरण अनशन ये तमाम जो सिलेक्टेड अभ्यर्थी हैं ये करेंगे, अगर इन्हें नियुक्ति जो है नहीं मिलती है, अपॉइंटमेंट जो है अगर इनको नहीं मिलती है। इसके साथ साथ अगली बात करते हैं किसान बागवानों से जुड़े मसले को लेकर आज मुख्य सचिव से मुलाकात की है किसान बागवान संगठनों के प्रतिनिधियों ने और इसमें खासतौर पर जो कीटनाशक सब्सिडी है वो सभी किसान बागवानों को उपलब्ध करवाने की मांग की है। और एक बड़ा मसला रखा ये गया है कि बागवानी मिशन के अंतर्गत जितने भी बागवानी मिशन के अंतर्गत जो है अधिकारी वो एक्सपोजर विजिट पर जा रहे हैं, लेकिन उसमें किसान बागवान कोई नहीं जा रहा है, तो ऐसे में उसमें किसान बागवानों को भी ले जाया जाना चाहिए, ये डिमांड भी यहाँ पर की गई है। और प्लम की लेटेस्ट वैरायटी भी हिमाचल में आनी चाहिए, इसको लेकर भी डिमांड जो है यहाँ पर की गई है। और spray schedule, latest spray schedule जो है वो जो है वो लागू होना चाहिए प्रदेश में, ये भी बहुत सारे डिमांड्स इनकी तरफ से की गई हैं। और सबसे अंत में बात करते हैं मौसम की। राजधानी शिमला की बात करें तो इस वक्त हल्के बादल छाए हैं। हालांकि आज के लिए जो मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि आज ऊंचाई वाले क्षेत्रों में हल्की बारिश हो सकती है, बारिश की बौछारें आ सकती हैं, ये मौसम विभाग का फिलहाल अलर्ट है। फिलहाल हिमाचल अपडेट में अभी के लिए इतना ही और प्रदेश से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए आप Live Times TV पर बने रहें। धन्यवाद।